पर इसलिए मक्का और मदिना जैसा पवित्र इसलामिक तीरस धल वहाँ परस्तेत है मक्का में पवित्र कामा है जिसकी परिक्रमा करके हार एक मुस्लिम धन्ने हो जाता है यही वो जगे है जहाँ हज यातरा पूरी होती है लेकिन मुद्दे की बात तो यह है कि आकर मक्का मदीना में पथर क्यों मारे जाते हैं आकर क्यों पथर मारे जाने पर भी वहां लोग का आना जाना कम नहीं होता तो चलिए आज के हम अपनी स्टोरी में आपके सामने इस बात का खुलासा करेंगे मक्का पर बहुत लंबे समय तक पेगंबर मुहम्मद के वंचों का राज किया था आकार और आकरिती दोनों को ही देखते हुए मक्का बहुत खुबसूरत है दिखने में लेकिन आज हम उससे पहले करने जा रहे हैं मक्का मदीना से जोड़ा एक और बड़ा खुलासा जिसे जानने के लिए आप हमेशा बेताब रहते हैं और बात ये है कि आखिर कैसे मनाई जाती है मक्का मदीना में इड़ इसे जानने के लिए हर एक मुस्लिम हमेशा ही बेचैन रहता है ये तो आप सब जानते ही हैं कि मक्कामदीना में गैर मTime़ों का प्रवेश करना निश्यत है और वहां सिर्फ मसलिम ही जा सकता है और हर एद पर वहाँ पर भारी मात्रा में मुस्लिमों का ताता उमरता है मक्का की एद में शामिल होना हर मुस्लिम की चाहत होती है क्योंकि वहाँ पर एद के मौके पर जो भी मन्नत मांगो सब पूरी हो जाती है और इससे पहले हमने ऐसे ही आपको एक और फुला सकतिया था कि आखिर मक्का मदिना में हिंदूओं का जाना क्यों मना है उसका राज जानकर भी आप सब रह जाएंगे बिल्कुल दंग तो इंतजार क्या करना तो रंज जाएं हमारे description box में और क्लिक करें दिये गए लिंक पर अभी के लिए हमारी स्टोरी में बसतना ही और मोर बॉलेवोड एं टेली गॉसिप्स प्ली सब्सक्राइब तो आर चैनल टॉप न्यूस जस्ट फॉर यू तॉप न्यूस से रवीकिरी पोर्ट और मोर टेल सब्सक्राइब चैनल और फ्ल्ड टीज तब इस व्यूस अब्सक्राइब चैनल टॉप एं जा प्ला एं सो यू निवर में अप्डेट अप्डेट फॉर अप्डेट नियूस